Hey guys, welcome to Vedemy. आज के इस वीडियो में बात करूंगा आपसे एम्स पीएचडी के बारे में। एम्स दिल्ली में पीएचडी के एप्लीकेशन फॉर्म आउट हो चुके हैं, तो उसी के बारे में अब मैं इस वीडियो में आपसे डिटेल शेयर करने वाला हूं। तो डिटेल्स में जाने से पहले मैं कुछ समरी शेयर कर देता हूं कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कैसे एग्जाम होगा, कैसे सिलेक्शन होगा, फेलोशिप मिलेगी कि नहीं, कि वगैरह वगैरह डिटेल्स। तो सबसे पहले बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। इसमें सबसे पहले जो एमएससी अगर आपने किसी भी लाइफ साइंस स्ट्रीम से कर रखा, मैं नॉन मेडिकल स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूँ क्योंकि इसमें मेडिकल भी एलिजिबल है, तो मेन मैं इसमें नॉन मेडिकल स्टूडेंट्स के बारे में बात करूंगा। तो आपने एमएससी किसी भी life science stream, biochemistry, microbiology, zoology, botany से कर रखा है तो इसके लिए आप एलिजिबल हैं। और साथ ही साथ इसमें दो टाइप के स्टूडेंट्स आएंगे। इस पहले स्टूडेंट्स जिनके पास अब खुद की अपनी फेलोशिप है और दूसरे स्टूडेंट्स जिनके पास अपनी खुद की फेलोशिप नहीं है। दोनों को रिटन एग्जामिनेशन देना है, दोनों को इंटरव्यू देना है, दोनों को रिटन एग्जामिनेशन देना है और दोनों को इंटरव्यू भी देना है। अब पूछेंगे कि फेलोशिप स्टूडेंट्स का क्या फायदा है, तो फेलोशिप स्टूडेंट्स को यहाँ पे दो एडवांटेज है। सबसे पहले उन्हें रिटर्न में स्पेशल वेटेज मिलेगा और इंटरव्यू में भी रिटर्न में जो स्पेशल वेटेज मिलेगा उनमें टेन प्लस एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे। तो जो टोटल आपका मार्क्स होगा रिटर्न और इंटरव्यू मिला के, उसमें टोटल टेन मार्क्स आपको एक्स्ट्रा दिए जाएंगे। और साथ साथ आपके पास फ्रीडम होगी कि आप जो टॉपिक होगा पीएचडी का वो खुद से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके पास चॉइस होगी आपकी कि आपको प्रोजेक्ट में काम करना है, प्रोजेक्ट के थ्रू अपनी पीएचडी टॉपिक सेलेक्ट करना है। अगर आप चाहें तो अपने किसी इंडिविजुअल पीएचडी टॉपिक पे काम कर सकते हैं। अब बात आती है जिसके पास फेलोशिप नहीं है उस तो उसको रिटर्न इंटरव्यू देना है, लेकिन इनके पास ये कंडीशन है, इनकी जो फेलोशिप होगी वो प्रोजेक्ट के थ्रू आएगी। तो इसमें आप अपना पीएचडी का टॉपिक अपने सेलेक्ट नहीं कर सकते, जिस प्रोजेक्ट में आप सेलेक्ट होंगे उसी में आप अपने पीएचडी का टॉपिक आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो इसमें मैंने बता दिया कि एमएससी में या तो आपके पास फेलोशिप होगी तो आप रिटर्न इंटरव्यू दोनों देने देंगे, और साथ ही साथ अगर आप जो फेलोशिप होगी तो आपको टेन प्लस एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे, और साथ ही साथ आपके पास जो पीएचडी प्रोजेक्ट जो पीएचडी टॉपिक होगा आप खुद सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें जो जिनके पास फेलोशिप नहीं है उनको भी रिटर्न इंटरव्यू देना, इनको कोई स्पेशल वेटेज नहीं मिलेगा, कोई मार्क्स नहीं मिलेगा, और साथ ही साथ पीएचडी का टॉपिक है वो प्रोजेक्ट के थ्रू ही सेलेक्ट करेंगे। अब बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं प्रोस्पेक्ट रजिस्ट्रेशन बारह जुलाई से स्टार्ट हो चुका है और जो रजिस्ट्रेशन डेडलाइन है छब्बीस जुलाई अंटिल फाइव पी एम तक आप अप्लाई कर सकते हैं। और एप्लीकेशन स्टेटस और रिजेक्शन स्टेटस आपको दो तारीख को बता दिया जाएगा कि अगर आपके एप्लीकेशन में कोई डिफेक्ट है तो आप उसको फाइव अगस्त तक करेक्ट कर सकते हैं। जो फॉरेन नेशनल्स होंगे वो फाइव अगस्त तक अप्लाई कर सकते हैं। एडमिट कार्ड एट अगस्त को आएगा और जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन, जो रिटर्न एग्जामिनेशन होगा वो थर्टीन अगस्त को होगा। रिजल्ट उसका ट्वेंटी वन अगस्त को आएगा। उसके बाद जो इंटरव्यू होगा डिपार्टमेंट, जिसे यहाँ पे डिपार्टमेंटल असेसमेंट लिखा गया है, वो थर्टी अगस्त को होगा। और फाइनल रिजल्ट सिक्स सितंबर को आएगा और ज्वाइनिंग डेडलाइन थर्टी सितंबर तक अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आपको पीएचडी में सेलेक्ट एडमिशन लेना लेना होगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स है।
बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फीस की। तो जो जनरल ओबीसी कैंडिडेट्स होंगे उनको 2000 फीस देना होगा, ट्रांजैक्शन चार्जेस होंगे। और जो S C S T E W S candidates होंगे उनके लिए होंगे 1600 प्लस ट्रांजैक्शन चार्जेस। जो पीडब्ल्यू कैंडिडेट होंगे वो एक्सटेम्प्टेड होंगे। Payment mode debit card, credit card होगा। आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और जो अप्लाई करने की लिंक होगी वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस प्रोस्पेक्टस की जो डिटेल होगी वो भी डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं क्या एग्जामिनेशन पैटर्न हो। तो जैसा देख सकते हैं कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ड्यूरेशन 90 मिनट्स, स्टेज 1 स्टेज 2 दो सेक्शन में पेपर होगा आपका। स्टेज 1 स्टेज 2 का syllabus भी आगे बताऊंगा मैं। डेट क्या होगी रिटन एग्जामिनेशन की, 13 अगस्त। सेंटर आपका सिर्फ दिल्ली में होगा, ऑल इंडिया सेंटर नहीं है, आपको एग्जाम दिल्ली में ही देना होगा। लैंग्वेज इंग्लिश, पेपर जो होगा आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा। क्वेश्चंस कितने होंगे, 70 मार्क्स, दोनों पेपर मिला के टोटल 70 मार्क्स होंगे। मार्किंग स्कीम्स क्या होगी, प्लस वन फॉर हर क्वेश्चन के लिए आपको प्लस वन करेक्ट मिलेगा और one by three incorrect negative marking. Cut off क्या होगा, 35 मार्क्स, लाइक आपको 70 में एटलीस्ट 35 स्कोर करना ही होगा कि आप इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हो। तो इस बात की याद रखिए, एटलीस्ट 50% आपको स्कोर करना है रिटन एग्जामिनेशन ताकि आप नेक्स्ट राउंड के लिए एलिजिबल हो। और टाई रेजोल्यूशन ने बोला कि अगर किसी दो कैंडिडेट्स के मार्क्स सेम होते हैं तो based upon the age preference दी जाएगी। जो नंबर ऑफ सीट्स आप प्रोस्पेक्टस में देख सकते हैं, उसमें जो कितनी प्रोजेक्ट में सीट्स और कितनी ऑन फेलोशिप स्टूडेंट्स के जितनी सीट्स है वो सारी प्रोस्पेक्टस में डिटेल दी गई है। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो मैंने काफी डिटेल में बता दिया, तो इसमें यहाँ आप देख सकते हैं non medical qualification master degree with 60% in the relevant subject, वो और साथ ही साथ चाहे फेलोशिप हो चाहे फेलोशिप ना हो दोनों एलिजिबल हैं। अब सिलेक्शन वेटेज, तो सिलेक्शन वेटेज में बताया स्टेज 1 स्टेज 2। स्टेज 1 में आपका एप्टीट्यूड बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे और स्टेज 2 में आपके सब्जेक्ट रिलेटेड एमसीक्यू आएंगे जो लाइफ साइंस होंगे। थर्ड स्टेज में आपका डिपार्टमेंटल असेसमेंट होगा, मतलब आपका इंटरव्यू होगा हर डिपार्टमेंट वाइज जिस डिपार्टमेंट में अप्लाई करेंगे। और जो स्पेशल वेटेज जैसे मैंने बताया जिसके पास स्पेसिफिक फेलोशिप होगी उसको पर प्लस 10 एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेगा, स्पेशल वेट है उन्हें ये मिलेगा। आप डिटेल इसमें बताया गया कि डिटेल एग्जामिनेशन, डिटेल एग्जामिनेशन पैटर्न बताया गया। तो ऐसा है कि स्टेज 1 में आपके पास 30 एप्टीट्यूड रिलेटेड एमसीक्यूज होंगे, इसमें इंग्लिश भी आएगी, बायोस्टैटिक्स भी आएगी, रिसर्च मेथोडोलॉजी, cell biology, ये सब चीजें आएंगी और लैब टेक्नोलॉजी से क्वेश्चन आएंगे। स्टेज 2 में स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स रिलेटेड एमसीक्यू आएंगे, जिसने मेडिकल का ऑप्ट किया होगा मेडिकल से रिलेटेड, जिसने नॉन मेडिकल से ऑप्ट किया होगा नॉन मेडिकल रिलेटेड। स्टेज सेकंड की बात करें तो उसमें आपका वो इंटरव्यू होगा डिपार्टमेंटल वाइज, इसमें टोटल 20 मार्क्स का होगा, तो आप देख सकते हैं। और टोटल मार्क्स स्टेज 1, स्टेज 2 और स्टेज 3 मिला के टोटल 100 मार्क्स का आपका एग्जाम होगा। और जो फाइनल रिजल्ट होगा वो तीनों स्टेज में आपको एटलीस्ट 50% स्कोर करना पड़ेगा, तभी आप आगे के लिए एलिजिबल होंगे। तो ये डिटेल एग्जामिनेशन पैटर्न हो गया।
एडिशनल इंफॉर्मेशन, तो जैसा कि मैंने बताया कि जो जिनके पास खुद की फेलोशिप होगी, like for example CSIR, DBT, ICMR, जो भी इंस्टीट्यूट फेलोशिप प्रोवाइड कर देते हैं, अगर आपके पास ये आपने इनके एग्जाम क्वालिफाई किए हैं तो आपको टेन मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेगा। इस बात का ध्यान रखिएगा, GATE एक फेलोशिप एग्जामिनेशन नहीं है, कई स्टूडेंट्स में कंफ्यूज होते हैं। GATE एलिजिबिलिटी एग्जाम है तो GATE से कोई फेलोशिप नहीं मिलती, तो इसमें आपको कोई एडिशनल एग्जाम नहीं मिलेगा। तो एक बार फिर से मैं आपको समरी बता देता हूँ। इसमें एमएससी स्टूडेंट्स एलिजिबल होंगे, जिनके पास फेलोशिप होगी उनको टेन मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेगा, जिनके पास फेलोशिप नहीं होगी उन्हें कोई मार्क्स नहीं मिलेगा। रिटर्न दोनों को देना है, दोनों को इंटरव्यू देना है, बस ये रहेगा उन्हें टेन मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेगा, उन्हें टेन मार्क्स एक्स्ट्रा नहीं मिलेगा। पीएचडी के टॉपिक अपने सेलेक्ट कर सकते हैं और जो नॉन फेलोशिप स्टूडेंट्स हैं पीएचडी के टॉपिक अपने सेलेक्ट नहीं कर सकते। तो होप कि मैंने आपको सारी डिटेल्स बता दी है। अगर आपको और डिटेल्स जाननी है तो इस लिंक में आपको फॉर्म का लिंक और साथ ही साथ प्रोस्पेक्टस भी प्रोवाइड कर दिया गया है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। लिंक सारी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। इसके बाद भी कोई क्वेरी है तो हमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर बताइएगा, कमेंट्स जरूर बताइएगा, हम उसको जरूर रिजॉल्व करेंगे। Thank you, bye bye and keep watching Vedemy.